हेलो गाइस, मैं Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज हम लोगों की ये जो है प्रैक्टिस सेट जो UP Police के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, पर डे हम लोगों का कंटिन्यू क्या चल रहा है, UP Police के लिए जो UP Police भर्ती के लिए जो है जो प्रैक्टिस सेट चल रहा है 2023 में आई हुई वैकेंसी के लिए। तो इस क्लास कौन सी है, क्लास नंबर फोर्थ है, ठीक है। क्लास नंबर कौन सी है, फोर्थ है। और एक और जानकारी आप लोगों को देना है कि जो आयु छूट थी, उम्र में जो छूट थी, वह तीन साल की आप लोगों को मिल गई है। तो आप लोग जितने लोग ओवर एज हो रहे थे तो फॉर्म आप लोग भर दीजिएगा, ठीक है। तो एक बहुत ही अच्छा कदम उठाया है सरकार ने, ठीक है। इस कदम की जो है सरकार की बहुत बहुत सराहना करनी चाहिए, ठीक है। बहुत ही अच्छा कदम है, ठीक। तो आप लोग फॉर्म फिलअप करना सत्ताईस तारीख से आज से ही स्टार्ट हो गया, तो आप लोग फॉर्म फिलअप करना स्टार्ट कर दीजिए जल्दी से जल्दी। जो भी है आय जात निवास सब बनवा करके फटाफट फॉर्म भर के फ्री हो जाइए, उसके बाद पढ़ाई करिए। चलिए, ये प्रैक्टिस सेट नंबर हम लोग का है। सबसे पहले हम लोग आज Hindi को देखेंगे, ठीक है। Hindi में देखिए क्या करा, उत्कंठा, उत्कंठा का पर्यायवाची क्या होता है? उत्कंठा, उत्कंठा, उत्कंठा का पर्यायवाची क्या होता है? लालसा। क्या होता है? लालसा। क्या होता है? लालसा हमारा क्या होता है? उत्कंठा का पर्यायवाची। उत्सुकता, उत्सुकता, ये सभी हमारी क्या है? उत्सुकता, उत्कंठा, ये सभी हमारे किसके हैं? लालसा के पर्यायवाची हैं, ठीक। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा? ये पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक है। ये पार्ट क्या हो जाएगा? सत्य। उत्पन्न का उद्भव होगा, जन्म होगा, ठीक है। अपेक्षा, अपेक्षा किसी से रखना, उम्मीद रखना, ये सभी इसके उलाहना, ठीक। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड आप बताएं। क्वेश्चन नंबर देखिए सेकंड क्या कर रहा है कि सुसुप्त, सुसुप्त का विलोम क्या होता है? सुसुप्त का विलोम क्या होता है? पूछ रहा है सुसुप्ति का विलोम, सुसुप्त का विलोम देखिए क्या होता है, इसका अपोजिट बताना। निषेध होता है, सुमित होता है, समिष्ट होता है, जागृत होता है, ठीक है। क्या होता है? जागृत होता है। आप लोग Geography में पढ़ेंगे, एक कौन सी होती है? सुसुप्त ज्वालामुखी होती है, एक क्या होती है? जागृत ज्वालामुखी होती है। सुसुप्त का मतलब होता है जो जिसमें कभी कभी क्या हो, उद्गार हो, और जागृत का मतलब जिसमें हमेशा क्या होता है, उद्गार होता रहता है, ठीक है। आ जाइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे थर्ड। क्वेश्चन नंबर तीसरा कह रहा है अन्वेषण का शुद्ध संधि विच्छेद क्या होगा? अन्वेषण का शुद्ध संधि विच्छेद क्या होगा? तो अनु, अनु प्लस अनु प्लस एषण मिलके क्या हो जाता है? अन्वेषण हो जाता है। अनु प्लस एषण मिलके क्या हो जाता है? अन्वेषण होता है। तो इस हिसाब से राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? डी पार्ट हो जाएगा। लेकिन कुछ डिटेल से चीज़ें मैं यहाँ आपको बता देता हूँ संधि के बारे में। आइए संधि के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। संधि किसे कहते हैं, ठीक है। वर्णों के मेल को हम लोग क्या कहते हैं? वर्णों के, वर्णों के मेल को, वर्णों के मेल को हम लोग क्या कहते हैं? वर्णों के मेल को हम लोग क्या कहते हैं? संधि कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? संधि कहते हैं। आइए संधि के प्रकार देखते हैं। संधि के प्रकार, ठीक है। संधि के संधि के प्रकार, ठीक है, संधि के प्रकार, संधि के कितने प्रकार होते हैं? तो संधि के तीन प्रकार होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं? तीन प्रकार होते हैं। कौन कौन से? एक क्या होती है हमारी? स्वर संधि होती है। एक कौन सी होती है? स्वर संधि होती है, ठीक। एक कौन सी होती है? स्वर संधि होती है, ठीक। दूसरी कौन सी होती है? व्यंजन संधि होती है। कौन सी? व्यंजन संधि, ठीक, व्यंजन संधि होती है। और एक हमारी क्या होती है? विसर्ग संधि होती है। कौन सी होती है? विसर्ग संधि होती है, ठीक। क्या होती है? विसर्ग संधि, जिसमें सिर्फ स्वरों का मेल होता है उसे स्वर संधि कहते हैं। इसके भी पांच भेद होते हैं। कौन कौन सा होता है? देखिए, एक हमारी दीर्घ संधि होती है, दीर्घ होती है, गुण होती है, ठीक है, गुण संधि होती है, वृद्धि संधि होती है, ठीक है, वृद्धि संधि होती है, ठीक, वृद्धि गुण, यण संधि होती है, यण संधि होती है और आयादि संधि होती है। कौन सी? आयादि, ठीक, आ या आदि संधि होती है, ठीक, आयादि संधि होती है, ठीक, आयादि संधि होती है। जिसको जिसको शॉर्ट स्क्रीन लेना है वो ले सकता है। तो अनु प्लस एषण मिलके क्या होता है? अन्वेषण होता है। संधि क्या होती है? दो वर्णों के मेल को हम लोग क्या कहते हैं? वर्णों का जहाँ मेल होता है उसे संधि कहते हैं। संधि के तीन प्रकार होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। स्वर संधि के पांच भेद होते हैं, दीर्घ, गुण, वृद्धि, यण और आयादि, ठीक, याद रहेगा इतना। चलिए, तो डिटेल्स अगर आपको पढ़ना है तो Indresh GS Classes को आप लोगों को सब्सक्राइब करना होगा, अपने दोस्त अपने मित्र में भी शेयर करना होगा, बताना होगा कि वहाँ पे बहुत ही अच्छा और भी डिटेल के साथ सारी चीज़ें क्या की जाती हैं, प्रोवाइड की जाती हैं। तो आप लोग एक बार पढ़ के तो देखिए, अगर अच्छा लगेगा तभी सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। चलिए, उत प्लस ज्वल की संधि से बना है। उत प्लस ज्वल तो क्या हो जाएगा? उज्ज्वल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? उज्ज्वल। देखिए लिखने के लिए भी आता है उज्ज्वल, ठीक, उज्ज्वल शुद्धि अशुद्धि में लिखने के लिए भी आता है, तो उज्ज्वल ऐसे लिखा जाता है, ठीक है। उज्ज्वल ऐसे देखिए किस ऑप्शन में लिखा हुआ, तो ये ऑप्शन हमारा डी में देखिए लिखा हुआ उज्ज्वल, ठीक है। ये उज्ज्वल हमारा क्या होगा? बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक है। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर कौन सा देखेंगे, क्वेश्चन नंबर हम लोग पांचवा देखेंगे। निम्नलिखित में से कंठ और तालु से कौन बोला जाता है? कंठ और तालु से, तो ए ए ए किससे बनता है? ए और ए किससे किससे मिलके बना है, इसको बताना है। तो यह हमारा अ और ई से मिलके बनता है ए, ठीक है। और ये किससे मिलके बनता है? अ और ए से मिलके बनता है ए, ठीक, ए बनता है, ठीक। तो बताइए, एक अ किससे बोला जाता है? कंठ से। बड़ा अ किससे बोला जाता है? कंठ से, ठीक है, किससे? कंठ से, ठीक। और छोटी ई किससे बोली जाती है? तालु से, तालु से। जब दोनों मिल जाएंगे तो क्या हो जाएगा? कंठ तालव्य हो जाएगा, ठीक। क्या हो जाएगा? कंठ तालव्य। इतना डिटेल से हर एक चीज अलग अलग करके कोई नहीं बताएगा, ठीक है, कोई भी नहीं बताएगा, ठीक है। ए किससे बनता है? आ और ई से मिलके बनता है। ए किससे बनता है? आ और ए से मिलके बनता है। तो आ किससे बोला जाता है? कंठ से। ई किससे बोला जाता है? तालु से, ठीक है, याद रखें। तो क्या हो जाएगा? कंठ तालव्य, ठीक, कंठ तालव्य स्वर बोलते हैं ए और ए को, ठीक है। इन्हीं को संयुक्त स्वर भी बोलते हैं। एक और लिख लीजिए, ए और ए को क्या बोलते हैं? संयुक्त स्वर, ठीक, क्या बोलते हैं? संयुक्त स्वर भी कहा जाता है, ठीक है, संयुक्त स्वर, संयुक्त स्वर कहा जाता है। संयुक्त स्वरों की संख्या कितनी है? चार है। कितनी है? चार है। कौन कौन से मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ, ए, ए, ओ और औ, ये हमारे क्या चार हैं, ठीक है, क्या है, चार हमारे क्या संयुक्त स्वर हैं, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स बताएंगे आप लोग। क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द योग रूढ़ है? योग रूढ़, ठीक है, शब्द, शब्द के तीन भेद हैं, ठीक है, कौन कौन से? एक योग रूढ़ है, अभी इसको हाल ही में बताया था, योग रूढ़ है, ठीक, एक क्या है यौगिक है, एक क्या है यौगिक है, यौगिक है, एक क्या है, एक क्या है यौगिक है और एक क्या है रूढ़ है, ठीक है, रूढ़ी शब्द है जो डायरेक्ट आता है, ठीक है। योग रूढ़ में क्या होता है, किसी तीसरे को क्या करेगा, इशारा करेगा, जैसे लंबोदर, ठीक है, लंबोदर, ठीक है, जिसका लंबर उदर होता है उसे क्या बोलते हैं, लंबोदर, अर्थात गणेश जी, ठीक है, गणेश जी, एक तरह से बहुव्रीहि समास में इसमें आते हैं सभी जो है, ठीक। रूढ़ जैसे हमारा क्या हो गया, घर हो गया, ठीक है, घर हो गया, घर हो गया, रवि हो गया, ये सभी हमारे क्या हैं, ये सभी हमारे क्या हैं, रूढ़ शब्द हैं, ठीक है। और यौगिक कौन हो गया, जैसे विद्यालय, क्या हो गया, विद्यालय, ठीक है, विद्या प्लस आलय, दो शब्दों से मिलकर बना होता है विद्यालय, ठीक। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, बी पार्ट आ जाएगा, क्या आ जाएगा, बी पार्ट बिल्कुल सत्य आ जाएगा। छठे का राइट आंसर क्या आ जाएगा, बी पार्ट आ जाएगा, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आप बताएंगे, बताइए अगला क्वेश्चन क्या होगा, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे कौन सा क्वेश्चन नंबर आप बता दीजिए। सौर सैनी अपभ्रंश से किस भाषा उपभाषा का विकास हुआ है? तो सौर सैनी अपभ्रंश से किस भाषा का विकास हुआ है इसको बताएंगे, तो यह हमारी राजस्थानी है। किसकी, किस भाषा का, राजस्थानी भाषा का, ठीक है। आइए नेक्स्ट चलते हैं, आठवां का क्या, क्या कह रहा है, तो कह रहा है कि अपभ्रंश और पुरानी Hindi के मध्य का समय कहा जाता है। जो अपभ्रंश और पुरानी Hindi के मध्य जो समय होता है उसे क्या कहा जाता है, इसको बताना। क्वेश्चन नंबर एट, उत्कर्ष काल कहा जाता है, अवसान काल का, संक्रांति काल या प्राकृतिक काल। तो क्या कहा जाता है, संक्रांति काल कहा जाता है। क्या कहा जाता है, संक्रांति काल कहलाता है, ठीक है। अपभ्रंश और पुरानी Hindi के मध्य का समय जो कहा जाता है उसे हम लोग संक्रांति का क्रांति कहते हैं। रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा, न थक हार बैठ कर मंजिल के मुसाफिर, एक दिन वर्दी भी पहनोगे और वर्दी का मजा भी आएगा, ठीक है। तो लगे रहिए इसी तरह से मेरे साथ, संघर्ष करते रहिए हर चीज़ का बुलंदी के साथ, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, ठीक है। चलिए आगे आ जाइए। वह नायक जो आत्म आत्माभिमान नहीं दिखाता है के लिए एक शब्द क्या होता है? वह नायक जो आत्मा अभिमान नहीं दिखाता है के लिए एक शब्द क्या होगा? धीरोदात्त होता है, धीरोदत्त होता, अभिनेता होता, अभिनेता तो बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है, या खलनायक होगा। कौन सा राइट हो जाएगा? नाइन्थ का राइट आंसर ये हो जाएगा, धीरोदात्त कहलाता है, ठीक, धीरोदात्त कहलाता है, ठीक। नेक्स्ट चलिए, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग में कौन सा विषम संयोजन है? पुल्लिंग और स्त्रीलिंग में कौन सा विषम संयोजन है? ठीक है, प्रचार, प्रचार्य का क्या होता है? प्रचार्य होता है, बिल्कुल सत्य है, ठीक है।
बिल्कुल सत्य। सेवक का सेविका ये भी सही है, मोर का मोरनी, श्याम का श्यामी ये भी सही है, लेकिन ये हमारा गलत है। लेकिन हमसे क्या पूछा, विषम संयोजन कौन है, तो यही हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आंसर में हमारा यही सही होगा, ठीक है, हमसे विषम पूछा था। चलिए नेक्स्ट बताएंगे, क्वेश्चन नंबर ग्यारह बता दीजिए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है, कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है। नमक खाया जाता है, ठीक है, जीरा खाया जाता है, पीपल का पेड़ है, दाल बनाई जाती है, ठीक है, दाल बनाई, आप वाक्य बना लिया करिए, ठीक है। नमक तेज है, नमक तेज है, जीरा अच्छा होता है, पीपल अच्छा होता है, दाल अच्छी होती है, ठीक। तो दाल हमारा क्या हो जाएगा, स्त्रीलिंग हो जाएगा। हमसे स्त्रीलिंग पूछ, अच्छा अच्छी मेरा मेरी लगा करके आप बहुत सारी चीज़ों को क्या कर सकते हैं, स्त्रीलिंग पुल्लिंग बना सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है आप लोगों का, उपसर्ग का प्रयोग कहाँ होता है। उपसर्ग, ठीक, मैंने बहुत बार बताया उपसर्ग के बारे में, ठीक, आज फिर बता दे रहा हूँ। उपसर्ग, उपसर्ग, ठीक है, ये हमारा रहा उपसर्ग। उपसर्ग क्या लगते हैं, शब्द के, शब्द के पहले लगते हैं, ठीक है, शब्द के पहले लगते हैं, सबसे पहला काम ये है, ठीक है। और क्या करते हैं, लगने के बाद क्या करते हैं, अर्थ क्या कर देते हैं, चेंज कर देते हैं, अर्थ क्या कर देते हैं, बदल देते हैं, अर्थ क्या करते हैं, अर्थ बदल देते हैं, ठीक, अर्थ बदल देते हैं। इस बात को आप लोग याद रखिएगा, ठीक। ये क्या होते हैं, शब्द के अंश होते हैं। क्या होते हैं, शब्द के अंश होते हैं, अर्थ शब्द के अंश होते हैं, ठीक है, शब्द के क्या होते हैं, अंश होते हैं, इसलिए इनको क्या कहा जाता है, शब्दांश कहा जाता है। क्या कहा जाता है, शब्दांश। कभी-कभी पूछ देता है कि जो हमारा उपसर्ग है वो क्या है, तो शब्दांश होता है, ठीक है। तो राइट आंसर इसका क्या आ जाएगा आप लोगों के सामने, शब्द के आदि में, मध्य में, अंत में, तो शब्द के आदि में। आदि का मतलब होता है प्रारंभ में, ठीक है। आदि का मतलब क्या होता है, प्रारंभ में। आदि का अपोजिट क्या होता है, अंत होता है। बारह का राइट आंसर क्या आ जाएगा, ए पार्ट। चलें आगे, चीज़ें आप लोगों को अच्छी ही प्रोवाइड की जाएंगी, ठीक है। तो एकदम नए पाठ्यक्रम पर आधारित सारी चीज़ें आपको मिल रही हैं। प्रत्यय शब्द निर्मित है, जो हमारा प्रत्यय शब्द है वह किससे निर्मित है, प्रत्यय, प्रत्यय शब्द निर्मित है, प्रति, प्रति प्लस अय मिल के क्या हो जाता है, अय मिल के क्या हो जाता है, प्रत्यय हो जाता है, ठीक है। इसका ई और इसका आ मिल के क्या हो जा रहा है, इसका ई और इसका पहला अक्षर क्या हो जा रहा है, आधा हो जा रहा है, और ये क्या हो जा रहा है, यह हो जाता है। यह किस संधि में होता है, तो यह हमारी यण संधि में होता है। किस संधि में होता है, यण संधि, यण स्वर संधि में होता है, ठीक है। यण स्वर संधि का क्या है, एग्जाम्पल है, ठीक है। यण स्वर संधि का क्या है, प्रति प्लस अ मिल करके इसमें ई और आ मिल के या हो जाता है और पहला अक्षर आधा हो जाता है, इसी को बोलते हैं प्रत्यय, ठीक है। क्या होते हैं, प्रत्यय। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, सी पार्ट। तेरह का क्या होगा, बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक है। तेरह का क्या होगा, बिल्कुल सत्य। सी पार्ट क्या हो जाएगा, बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक है। आगे चलिए नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह बताएंगे। यथाशक्ति, यथाशक्ति, यथाशक्ति में कौन सा समास है, यथाशक्ति में, यथा यथाशक्ति में कौन सा समास है? ठीक है, यथाशक्ति, यथा में ये क्या है? पहला अक्षर, पहला अक्षर हमारा क्या है? अव्यय है। जहाँ पे पहला अक्षर क्या होता है? अव्यय होता है, वहाँ पे कौन सा समास होता है? अव्ययी भाव समास होता है। क्या होता है? अव्ययी भाव समास होता है। ठीक है, अव्ययी भाव समास होता है। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? डी पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा। समास के कितने भेद होते हैं ये बता दीजिए। समास के कितने भेद होते हैं? तो समास के भेद कितने होते हैं? समास के भेद कितने होते हैं? तो छह भेद होते हैं। कितने होते हैं? मुख्य रूप से छह भेद होते हैं। कौन कौन सा? एक कर्मधारय होता है, ठीक, कर्मधारय होता है, कर्मधारय होता है, तत्पुरुष होता है, ठीक है, तत्पुरुष होता है, तत्पुरुष होता है, ठीक, तत्पुरुष हो गया, द्वंद्व हो गया, ठीक है, द्वंद्व हो गया, और हमारा कौन सा द्विगु हो गया, द्विगु हो गया, ठीक है, अव्ययी भाव ऊपर लिखा ही है, अव्ययी भाव हो गया, और हमारा बहुव्रीहि हो गया, ठीक है, ब, एक मिनट, ठीक है, बहुव्रीहि, ठीक है, बहुव्रीहि हो गया, ठीक, बहुव्रीहि हो गया। तो टोटल कितने हो गए? छह समास हो गए, ठीक। कर्मधारय में क्या होता है? उत्तर पद इसमें क्या होता है? उत्तर पद क्या होता है? इसका प्रधान होता है। उत्तर पद क्या होता है? प्रधान होता है, ठीक है। उत्तर पद क्या होता है? तत्पुरुष का भी क्या होता है? उत्तर पद ही प्रधान होता है। क्या होता है? उत्तर पद ही इसका भी प्रधान, यानी कि दूसरा पद क्या होता है? प्रधान होता है, ठीक है। और द्वंद्व समास में दोनों पद क्या होते हैं? प्रधान होते हैं। दोनों पद क्या होते हैं इसमें? प्रधान होते हैं। दोनों पद क्या होते हैं? प्रधान होते हैं। दोनों पद प्रधान होता है, ठीक है। और द्विगु में क्या होता है? द्विगु में पहला पद क्या होता है? पहला पद जो होता है, पहला पद जो होता है वो संख्यावाची होता है। क्या होता है? द्विगु में क्या होता है? पहला पद क्या होता है? संख्यावाची होता है। और बहुव्रीहि में कोई तीसरा पद क्या होता है? कोई तीसरा पद क्या होता है? प्रधान होता है। कोई तीसरा पद, तीसरा पद क्या होता है इसमें? प्रधान होता है, ठीक है। तीसरा पद प्रधान होता है, याद रखिएगा सारी चीज़ें, ठीक है। यहाँ पे सारी चीज़ें मैंने लिख दिया। और अव्ययी भाव में पहला पद क्या होता है इसमें? प्रधान होता है, ठीक। तो सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे डिटेल से बता दी। साठ स्क्रीन अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, नहीं तो हम आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर आप पंद्रह बताएंगे। कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा नहीं है? बताइए कौन सा शब्द जो है भाववाचक संज्ञा नहीं है, ठीक है, बताइए। मिठाई, लड़ाई, चतुराई, चतुराई या उतराई, बताइए। पंद्रह का राइट आंसर, तो पंद्रह का ए पार्ट क्या हो जाएगा? मिठाई क्या है? मूल शब्द है, इसमें कोई भाववाचक संज्ञा नहीं है, ठीक है। मिठास इसका होगा, ठीक है, इसका जो भाववाचक बनेगा वह मिठास बनेगा, ठीक। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर अगला बताएंगे आप। क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कर रहा है? किस समूह में सभी सर्वनाम प्रश्नवाचक हैं? सभी समूह प्रश्नवाचक हैं, जो कोई वह इसमें तो है नहीं, जिनका शोक ये भी नहीं है, ठीक है, जिन्होंने ये भी नहीं है। तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ए पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा। ए पार्ट में सभी क्या है? प्रश्नवाचक शब्द हैं, ठीक है, प्रश्नवाचक सर्वनाम है, ठीक है। सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? तो सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? तो सर्वनाम के टोटल छः भेद होते हैं, ये भी याद रखिएगा। सर्वनाम के छः भेद होते हैं। संज्ञा के स्थान पर क्या होते हैं? संज्ञा के स्थान पर, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द होते हैं। संज्ञा के स्थान पर, पर प्रयुक्त होने वाले, प्रयुक्त, प्रयुक्त होने वाले, प्रयुक्त होने वाले, होने वाले, होने वाले शब्द, प्रयुक्त होने वाले शब्द, शब्द ठीक है, क्या कहलाते हैं? सर्वनाम कहलाते हैं। नेक्स्ट आ जाइए क्वेश्चन नंबर सत्रह बता दीजिए, सकर्मक क्रिया किसे कहते हैं? सकर्मक क्रिया किसे कहते हैं? जिसमें सकर्मक कर्म, राजू सदा रोता रहता है, हरीश बस पर चढ़ गया, कैलाश छत से गिर गया, कैलाश किससे गिर गया? छत से। सतीश ने केले खरीदे, सतीश ने क्या खरीदे? तो सतीश ने क्या खरीदे? केले खरीदे। सतीश ने क्या खरीदे? केले खरीदे। इसमें क्या है? कर्म आया हुआ है, जहाँ कर्म आता है वहाँ सकर्मक क्रिया। कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं? तो कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद होते हैं। कौन कौन सा? एक हमारी होती है सकर्मक, सकर्मक, और एक क्या होती है? अकर्मक, अकर्मक। ठीक है, तो हमारी दो प्रकार की क्या क्रियाएं होती हैं, जिसमें कर्म आए, जिसमें क्रिया जो है कर्म के साथ हो, वहाँ कौन सा? तो सकर्मक। जहाँ कर्म नहीं रहता है, कर्म ना हो, कर्म ना हो, वहाँ क्या होता है? अकर्मक होता है। ठीक है, तो कर्म के आधार पर क्रिया दो प्रकार की होती है, एक सकर्मक होती है, एक अकर्मक होती है। जहाँ कर्म आता है वहाँ क-, वहाँ सकर्मक, जहाँ कर्म नहीं आता वहाँ अकर्मक। तो कौन से पार्ट में आ रहा है? डी वाले पार्ट में आ रहा है, तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? डी। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह आप लोगों के सामने है। ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग वीडियो को अपने मित्र में शेयर कर दिया करिए। ठीक है, चौराहा में अभी मैंने इसके बारे में पूरा बताया तो ज़्यादा यहाँ पे डिटेल से नहीं बताऊंगा। ठीक है, चौराहा में कौन सा समूह है? तो पहला अक्षर क्या है? संख्यावाची, चार राहों का समूह, तो ये क्या हो जाएगा? द्विगु समूह, क्या हो जाएगा? द्विगु समास हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा? द्विगु समास हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस, बीस, दोनों बताइए, दोनों आप लोगों के सामने है। नीचे दिए गए शब्दों में से इनमें से शुद्ध शब्द का क्या करना, चयन करना। क्लेश कैसे लिखा जाता है आपको बताना, क्लेश, किलेश, कलेश, क्लेश या क्लेश, बताइए कौन सा सर आता है? क्लेश, क्लेश कैसे लिखते हैं? तो उन्नीस का राइट आंसर क्या आ जाएगा? क्लेश हमारा ये वाला सही होता है। ठीक है, इसी तरह से हम लोग क्या लिखते हैं? क्लेश, तो इसका क्या आ जाएगा? ए पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा। चलिए ट्वेंटी भी बता दीजिए यहीं पे, क्षत्रिय कैसे सही लिखा जाता है बताइए, क्षत्रिय कैसे लिखते हैं बताइए, क्षत्रिय, क्षत्रिय हमारा शुद्ध होता है, तो इसका भी क्या आ जाएगा? राइट आंसर ए पार्ट ही हो जाएगा। ठीक है, बाकी सभी क्या है? गलत है, इस तरह नहीं लिखा जाता, नहीं इस तरह, नहीं इस तरह। ठीक, चलिए चलें आगे, आइए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस बाईस, क्या बताना है इसमें, पढ़ लीजिए। विकल्प में से चार, सामने चार विकल्प दिए गए हैं, सही अर्थ का चयन करना है। सहस्त्र, सहस्त्र बताइए, अब इसमें आप बताते चलिए, सहस्त्र में सहस्त्र, सहस्त्र क्या हो जाएगा? इक्कीस का, तो इक्कीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? हजार। ये किसका मतलब क्या होता है? हजार होता है। ठीक है, समावेश, समावेश बाईस का बताइए, समावेश, समावेश का अर्थ क्या होता है? सम्मिलित करना, तटस्थ रहना, क्रोध, डूबना, ये तो नहीं होगा ना क्रोध होगा ना डूबना होगा, तटस्थ होगा, तटस्थ होगा या फिर क्या होगा? तो इसका क्या आ जाएगा? सम्मिलित करना। समावेश का करना मतलब क्या होता है? किसी चीज़ को क्या करना? सम्मिलित करना। बी पार्ट क्या हो जाएगा? बिल्कुल सत्य हो जाएगा। ठीक, आइए क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे कौन सा? तेईस। थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ ताकि आपको विजिबिलिटी अच्छे से हो। ठीक है, कौन सा इसमें पूछा, कौन सा अशुद्ध है?
पदक्रम की दृष्टि से कौन सा अशुद्ध है? वहाँ बहुत से पशु चरते और पक्षी उड़ते हुए देखे गए। यह उपकार उपहार उसे चौथी विवाह की वर्षगांठ पर मिला था। यह उपहार उसे चौथी विवाह की, ये तो गलत है। वह अपने विद्यार्थियों से पुत्रवत स्नेह करता है। वह अपने विद्यार्थियों से क्या, जैसे पुत्र की तरह प्रेम करते हैं वैसे करता है, ठीक है। और अगला है, कई विद्यालय के छात्र नकल करते हुए पकड़े गए। कई विद्यालय के कई छात्र, विद्यालय के कई छात्र या कई विद्यालयों के छात्र नकल करते हुए पकड़े गए। इसमें से अशुद्ध कौन सा, इसको बताना है 23 का। तो ये हमारा बी पार्ट हो जाएगा। बी पार्ट मुझे भी लग रहा है, आप पढ़ने पढ़ के ही देखिए आपको समझ में आ जाएगा कि बी पार्ट ही होगा, क्योंकि ये क्या होता है, यह उपहार उसे चौ चौथी विवाह की वर्षगांठ पर मिला। यही हमारा क्या जाएगा, बिल्कुल गलत हो जाएगा। गलत ही हमको बताना था, तो राइट आंसर उसका वो हो जाएगा, ठीक है। चलिए बताइए क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे कौन सा, क्वेश्चन नंबर 24, गाल बजाना, मतलब गाल बजाना मुहावरे का क्या करना, अर्थ देना, डींग हाँकना, डींग हाँकना, या फिर क्या होता है गाल में आवाज़ निकालना, घबरा जाना, धमकाना। तो क्या हो जाएगा, गाल बजाना का मतलब क्या होता है, डींग हाँकना। डींगे नहीं बहुत लोग होते हैं, बहुत सारी डींगे हाँकते रहते हैं, मेरे पास ये है वैसा है वैसा, इसी को बोलते हैं गाल बजाना, ठीक है। क्या बोलते हैं, गाल बजाना। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा, ए पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं twenty five, question number twenty five, twenty six दोनों बताएंगे आप लोग, बताइए फटाफट। क्लास लंबी हो जाती है तो आपको दिक्कत होने लगती है, ठीक है। मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करता हूँ 20 से 25 मिनट में क्लास को कवर कर लूँ, ठीक है, और डिटेल से सारी चीज़ें बता भी दूँ। गड़े मुर्दे उखाड़ना का अभिप्राय है, गड़े गड़े मुर्दे उखाड़ना का अभिप्राय है 25 का, तो क्या हो जाएगा, व्यर्थ श्रम करना, ये तो गलत है, ठीक। कब्रिस्तान से शरारत करना, ये भी गलत है। अंतिम संस्कार करना, ये भी, पुरानी बातों को क्या करना, दोहराना, यही हमारा क्या आ जाएगा, बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक। क्या हो जाएगा, डी पार्ट हमारा क्या होगा, बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक। चलें आगे, आइए क्वेश्चन नंबर बताएंगे 26। देखिए पत्र से भी ये क्वेश्चन रहता है तो पत्र भी आपको पढ़ना पड़ेगा। अधिसूचना का प्रकाशन कहाँ होता है, जो अधिसूचना होती है, अधिसूचना राज्य पत्र में, समाचार पत्र में, समाचार पत्र पे, या फिर जो है इनमें से कोई नहीं। तो कहाँ जो अधिसूचना हो वह कहाँ जारी की जाती है, तो 26 का राइट आंसर क्या आ जाएगा, ए पार्ट, राज्य पत्र में हम लोग क्या करते हैं, सूचना को क्या करते हैं, जारी करते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 बताएंगे, नौकरी चाहने के लिए लिखा जाएगा पत्र, जो नौकरी जहाँ जिसमें चाहते हैं उसे कहते हैं आवेदन पत्र। कौन कैसा पत्र कहते हैं, आप अभी पुलिस की नौकरी के लिए, पुलिस की, पुलिस के लिए क्या कर रहे हैं, अप्लाई कर रहे हैं, तो कौन सा पत्र कर रहे हैं आप, आवेदन पत्र ही तो अप्लाई कर रहे हैं। कौन सा आवेदन पत्र, मैं एक दिन इसके पत्र पे ही क्लास ले लूँगा, कौन सा पत्र कैसा होता है, इसका फॉर्मेट क्या होता है, ठीक है। तो 27 का राइट आंसर क्या आ जाएगा, तो हमारा सी पार्ट हो जाएगा, ठीक। आइए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 28, संवैधानिक दृष्टि से Hindi भारत की क्या है, मातृभाषा है, राष्ट्रभाषा है, जनभाषा है, तो ये हमारी कौन सी है, राज्य भाषा। कैसी भाषा है हमारी, संवैधानिक दृष्टि से Hindi हमारी क्या है, राज्य भाषा है। किस आर्टिकल में है ये जो है, 343 आर्टिकल के तहत जो हमारी Hindi क्या है, राज्य भाषा है। नेक्स्ट आइए, Hindi साहित्य सम्मेलन कहाँ है, Hindi साहित्य सम्मेलन कहाँ हुआ है, इसको बताना है 29 का। बताइए 29 का राइट आंसर क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा, चेन्नई में। जो Hindi साहित्य सम्मेलन कहाँ है वो हमारा चेन्नई में है, ठीक है। पीपर पात सरिस मन डोला, पीपर पात सरिस मन डोला, सरिस आ जाए, समान आ जाए, सा आ जाए, ये सब किसके हैं? ये हमारे किसके हैं? ये उपमा अलंकार। जहाँ उपमा किसी चीज़ से की जाती है वहाँ सरिस सा आ, आते हैं, वहाँ हमेशा क्या होता है, ठीक है, समान, ये सब जहाँ वर्ड आए वहाँ हमेशा कौन सा अलंकार होता है? उपमा अलंकार होता है, ठीक है। चलिए चलें आगे, क्वेश्चन नंबर तीस हो गया। चलिए इकतीस बताएंगे। सोहत ओढ़त पीतपट श्याम सलोने गात, मानो नीलमणि शैल पर आतप परयो प्रभात। ये हमसे पूछा, सोहत ओढ़त पीतपट श्याम सलोने गात, मानव, ये अभी आ गया ना, मानव मानव जानो, मानव जानो, जनहु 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 मनहु, ये सभी शब्द जहाँ पे आए वहाँ आंख मूंद के मार दीजिए। कौन सा? उत्प्रेक्षा अलंकार। कौन सा अलंकार मारना है? उत्प्रेक्षा अलंकार मारना है, ठीक है। तो 31 का राइट आंसर क्या आ जाएगा? डी पार्ट हो जाएगा। चलें आगे चलते हैं। सोरठा छंद में प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? सोरठा चरण के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं, ये क्वेश्चन हमसे पूछा है। तो 32 का राइट आंसर क्या आ जाएगा? प्रत्येक चरण में 24-24 मात्राएं होती हैं, ठीक। आप लोगों के सामने अगला गद्यांश है, गद्यांश को पढ़ना है और इसका उत्तर देना है, ठीक है। गांधी जी के बारे में इसको पढ़ लीजिए। गांधी जी मानते थे कि सामाजिक या सामूहिक जीवन की ओर बढ़ने से पहले कौटुम कौटुंबिक जीवन का अनुभव प्राप्त करना आवश्यक है, मतलब परिवार का, ठीक है। इसलिए वे आश्रम जीवन बिताते थे। वहाँ सभी एक भोजनालय में भोजन करते थे। इससे समय और धन तो बचता ही था, सामूहिक जीवन का अभ्यास भी होता था। लेकिन यह सब होना चाहिए समय पालन, सुव्यवस्था और सुचिता के साथ होना चाहिए। जो भी होना चाहिए समय पालन, सुचिता और सुव्यवस्था के साथ होना चाहिए, ठीक है। आगे देखिए लिखा है कि इस ओर लोगों को प्रोत्साहित करने के लिए गांधी जी स्वयं ही सामूहिक रसोई घर में भोजन करते थे। भोजन के समय दो बार घंटी बजती थी तो दूसरी घंटी बजने तक भोजनालय में नहीं पहुंच पाता था, उसे दूसरी पंक्ति के लिए बरामदे में इंतजार करना पड़ता था, ठीक है। दूसरी घंटी बजते ही रसोई का द्वार बंद हो जाता, बंद कर दिया जाता था, जिससे बाद में आने वाला व्यक्ति अंदर ना आ पाए, ठीक है। इस एक दिन गांधी जी पिछड़ गए। संयोग से उस दिन आश्रमवासी श्री हरभाऊ उपाध्याय भी पिछड़ गए। अब वे वहां पहुंचे तो देखें कि बापू बरामदे में खड़े हैं, बैठने के लिए न बेंच है न कुर्सी है। हरभाऊ ने विनोद विनोद करते हुए कहा, बापूजी आज तो आप भी गुनाहगारों के कटघरे में आ गए। गांधी जी खिलखिलाकर हंस पड़े, बोले, कानून के सामने तो सब बराबर होते हैं, न। हरभाऊ जी कहा, बैठने के लिए कुर्सी लाऊं बापू? गांधी जी बोले, नहीं, उसकी ज़रूरत नहीं है, सज़ा पूरी भुगतनी चाहिए, उसी में सच्चा आनंद है। बिल्कुल सत्य, गांधी जी ने ये बातें, ये वाली लाइन पढ़ के मुझे बहुत अच्छा लगा, ठीक है। कानून सबके लिए एक जैसा होना चाहिए, चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो, ठीक है। चलिए, इससे हमें यही सीख मिलती है, ठीक। देखिए क्या कह रहा है, थर्टी थ्री का कह रहा है कि गांधी जी ने किस बात की पूरी सजा भुगत, भुगतने की बात की, सामूहिक जीवन की, आश्रम जीवन बिताने की, गलत नियम बनाने की, देर से रसोई घर पहुंचने की। तो देर से रसोई घर अगर पहुंच रहे हैं, अगर आप गलती किए हैं तो उसको आपको सजा भुगतनी, जो नियम बनाया गया है वह सबके लिए नियम एक जैसा होना चाहिए। अर्थात राइट आंसर इसका क्या आ जाएगा, डी पार्ट। अगर आप सही से गद्यांश को पढ़े होंगे तो बिल्कुल कर ले जाएंगे, एक बार देखने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। कह रहा कि सामूहिक जीवन बिताने के लिए सबसे महत्वपूर्ण है सब समान स्तर के हों, समान विचारधारा के हों, समूह के सदस्यों की आपसी प्रतिस्पर्धा, समूह के लिए बनाए गए नियमों का पालन। इसका भी क्या हो जाएगा, डी पार्ट हमारा बिल्कुल सत्य हो जाएगा, सबसे सटीक जो नियम बनाए गए, जो कानून बनाए गए हैं सामूहिक जीवन बिताने के लिए, उसका पालन करना सबसे महत्वपूर्ण होता है। आगे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है आप लोगों के सामने, कानून के सामने तो सब बराबर होते हैं ना, कानून के सामने तो सब बराबर होते हैं ना। गांधी जी का कथन किस ओर संकेत करता है? कानून किसी तरह का भेदभाव नहीं करता। गांधी जी पूरी ईमानदारी से नियमों का पालन करने में विश्वास रखते थे। कानून के हाथ लंबे होते हैं, गांधी जी झेप गए थे। बताइए थर्टी फाइव का राइट आंसर क्या होता है? कानून किसी तरह का भेदभाव नहीं करता, बिल्कुल सत्य। कानून ऐसा ही होना चाहिए, चाहे जाति हो, चाहे धर्म हो, चाहे किसी के साथ भी, चाहे गरीब हो चाहे ऊंच हो, किसी के साथ भेदभाव नहीं करना चाहिए, ठीक है। यही इस लाइन में बताया भी गया है, गद्यांश में बताया भी गया है। दूसरी का रहा है, दूसरी घंटी के बाद रसोई घर का दरवाज़ा क्यों बंद कर दिया जाता था? ताकि लोग अंदर ना आ सकें, ताकि लोग एक आध दिन उपवास कर सकें, ऐसे गांधी जी के निर्देश थे, ताकि लोग समय से भोजन करें और नियम का पालन करें। यह भी हमारा क्या आ जाएगा, थर्टी सिक्स का राइट आंसर क्या आ जाएगा, डी पार्ट, ताकि लोग क्या करें, समय से भोजन करें और नियम जो बनाए गए हैं उस नियमों का पालन करें, अपने जीवन में ऐसे नियम को ढालें ताकि क्या हो, उनका जीवन सुख समृद्धि से भरा रहे, ठीक है। यही इस पंक्ति का क्या था, उद्देश्य था। ये आज का लास्ट क्वेश्चन Hindi का है। थर्टी सेवन क्वेश्चन आज कराया हूँ, गद्यांश भी कराया हूँ, इसी तरह से सारे क्वेश्चन भी डिटेल के साथ कराऊंगा, लेकिन बस आप लोगों का सपोर्ट और प्यार और स्नेह चाहिए तो आप लोग बनाए रखिएगा। अगली क्लास हम लोगों की क्या होगी, सामान्य ज्ञान की होगी, जिसका क्वेश्चन नीचे आप लोग इसी पीडीएफ में मिलेगा, ठीक है। और पीडीएफ अगर चाहिए तो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए, Indresh GS Classes नाम से टेलीग्राम चैनल है, उस चैनल को ज्वाइन कर लेंगे तो वहाँ आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दी जाती है, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन बताइए, सभी भोजनालय में एक साथ भोजन करते थे, इससे क्या आशय है? इससे गांधी जी और हरभाऊ जी बहुत असुविधा हुई, सामूहिक जीवन का महत्व का पता चलता है, केवल धन की बचत होती, सुव्यवस्था रहती, तो क्या होता है, इससे सामूहिक जीवन जीने की क्या है पता चलता है, ठीक है। तो बी पार्ट इसका बिल्कुल सत्य हो जाएगा। आज आप पूरा फुल लेंथ का क्वेश्चन, फुल लेंथ का क्या Hindi लगाए हैं, तो आप ज़रूर बताइएगा आपके Hindi में 37 में कितने सही हुए। अगर आपके इस समय थर्टी, थर्टी वन बन रहे, समझिए आपकी बहुत बेटर तैयारी है Hindi में, ठीक है, बहुत अच्छी तैयारी है, ठीक। मान के चलिए आप 70% Hindi के लिए 70-75% आप तैयार हैं, बाकी जो आपके कमज़ोर पोर्शन है उस पर आप फोकस करिए, जैसे साहित्य हो गया, रचनाएं हो गई, इन सभी चीज़ों पे क्या करिए, फोकस करिए, ठीक। उन सब चीज़ों को भी मैं करवाऊंगा, ठीक। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगली क्लास आपको सामान्य ज्ञान की देखने को मिलेगी। जय हिंद, जय भारत।